प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से रेलवे की एक चालीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की अवसंरचना परियोजनाओं का शुभारंभ किया। उन्होंने रेलवे की 2000 से अधिक परियोजनाओं की आधारशिला रखी और उन्हें राष्ट्र को समर्पित किया। अमृत भारत स्टेशन के तहत पाँच रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास कार्यक्रम की आधारशिला रखी गई। इनमें छत्तीसगढ़ के 21 रेलवे स्टेशनों का पुनर्विकास कार्यक्रम भी शामिल है। साथ ही प्रधानमंत्री ने 1500 ओवरब्रिज और अंडरपास का भी शुभारंभ किया। इनमें से 90 रोड ओवरब्रिज या अंडरपास का निर्माण कार्य छत्तीसगढ़ में होना है। इस मौके पर कार्यक्रम को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि रेलवे की जिन परियोजनाओं का शुभारंभ किया जा रहा है, उनसे लाखों युवाओं को रोजगार और स्वरोजगार के अवसर मिलेंगे।
आज की इन परियोजनाओं से देश के लाखों नौजवानों को रोजगार और स्वरोजगार के नए अवसर मिलेंगे। आज रेलवे का जो एक कायाकल्प हो रहा है, ये उन साथियों को भी लाभ देगा जो स्कूल कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं। ये कायाकल्प उनके भी बहुत काम आएगा जो 30-35 वर्षों से कम आयु के हैं। विकसित भारत युवाओं के सपनों का भारत है, इसलिए विकसित भारत कैसा होगा ये तय करने का सबसे अधिक हक वो भी उन्हीं को है। मुझे संतोष है कि देश भर के हजारों विद्यार्थियों ने अलग-अलग स्पर्धाओं के माध्यम से विकसित भारत के रेलवे का सपना सामने रखा।
इस अवसर पर रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि विगत 10 वर्षों में रेलवे ने बदलाव के साथ विकास का दौर देखा है। उन्होंने बताया कि इकतीस हजार किलोमीटर रेल पटरियाँ बिछाई गई है और चालीस हजार किलोमीटर रेल पटरियों का विद्युतीकरण इन वर्षों में हुआ है। रेल मंत्री ने बताया कि आज प्रतिदिन 15 किलोमीटर रेल पटरी बिछाई जा रही है, जबकि 2014 में प्रतिदिन केवल 4 किलोमीटर पटरियां ही बिछाई जा रही थी।